हाई, वेलकम टू भावीन ओनलाइन क्लासिज, इन दा चैप्टर लिविंग वर्ड, वी विल डिस्कस अबाव टैक्सोनोमिक एड्स देखो, आर्थ पे ना प्लांट की, एनिमल की और डिफरेंट माइक्रो ओर्गनिजम की हुज डैवस्टी पाई जाती है इतनी हुज डैवस्टी पाई जाती है, इन में से कुछ प्लांट, कुछ एनिमल और कुछ माइक्रो ओर्गनिजम स्पीसिज वेरी उजफूल होती है इन फील्ड लाइक एग्रिकल्चर, फोरेस्ट्री और इंडस्टी तो अब हम क्या करते हैं कि इन प्लांट, एनिमल और माइक्रो ओर्गनिजम की स्पीसिज के बारे में हम इनफोर्मेशन इखटा करते हैं और ये इनफोर्मेशन इखटा करके हम इन इनफोर्मेशन को स्टोर करते हैं यह information जब हम इखटा करते हैं, तो हमें इनको store करते हैं, और appropriately store करते हैं, ताकि future में इनका हम use करते हैं, तो biologist क्या करते हैं, biologist standardized करते हैं, certain techniques, certain procedure, to store these information, और वोई techniques and वोई procedure constitute करते हैं, taxonomic aids, तो taxonomic aids क्या होती है, taxonomic aids, techniques, procedure and stored information, that are used in identification and classification of organism, तो taxonomic aids क्या होती है, कि वो techniques, वो procedure, वो stored information, जो identification में और classification में help करती हैं, वोई taxonomic aids कहलाती है, तो taxonomic aids, different type of taxonomic aids are there, herbarium, botanical garden, geological park, museum, औरा, फ्यूना, monograph, catalog, journal, यह सारे help करते हैं, taxonomic study में, तो first we will discuss about herbarium, herbarium क्या होता है, herbarium is a place where dried pressed plant specimen mounted on a seat are kept according to widely aseptic classification system, इस system के accordingly उस herbarium में ये plant species dried करके, mount करके paper पे रखी जाती है, और क्यों रखी जाती है, ताकि future reference में जब भी कोई नई plant species मिले, तो herbarium को देखके हम पता लगा पाए कि ये इससे मिलती है या नहीं मिलती है, identification and classification में and relationship वो plant species में help करता है, herbarium, तो herbarium को हम कैसे तैयार करते हैं वो अब हम देखते हैं, here are the different steps involved in herbarium seed preparation, first क्या करते हैं हम collect करते हैं, collection करते हैं, हम area को visit करते हैं और वहाँ plant और shrubs या hubs जो भी होती हैं उनको, जिनका हमें हर्बेरियम प्रिपेर करना है उनको हम collect करते हैं फिर उसको हम dry करते हैं फिर उसको poisoning करते हैं फिर उसकी mounting करते हैं seat of paper पे फिर उसकी हम stitching करते हैं labeling करते हैं और finally deposition कर देते हैं हर्बेरियम seat का तो first हम discuss करते हैं collection collection में क्या होता है कि हम उस area को visit करते हैं अगर जिसका हम visit करते हैं अगर जिसका हम hrbarium prepare कर रहे हैं वो hubs है तो पूरे के पूरे plant को ले लेते हैं with root system और अगर वो बड़ा plant है woody plant है shrubs है तो हम क्या करेंगे कि एक twiggo plant ले ले लेंगे 30 to 40 cm long जो suit leaves and fruit के character अब हम क्या करेंगे कि अब हम क्या करेंगे जो हमने कलेक्ट कर लिया उसको हम पे पोलीथिन बैग या वैस्कूलम में डाल देंगे Vesculum होता है, एक metallic box होता है जिसमें हम उसको pre-jour करते हैं और ऐसा हम क्यों करते हैं? ताकि plant का deterioration ना हो और उसमें water loss ना हो उसके बाद हम करते हैं drying तो drying में हम क्या करते हैं? Plant specimen के newspaper या bloating paper पे spread करते हैं ताकि वो moisture absorb कर सके उसके बाद हम उसको क्या करते हैं? एक folder में रख देते हैं उस plant specimen को उस newspaper और bloating paper के साथ एक folder में रख देते हैं और उस folder को finally हम रखते है field press यह machine होती है जो pressing में help करती है field press में रखके उसकी pressing करते हैं और जो यह newspaper और bloating paper moisture gain कर लेता है इसको continuously change करते रहते हैं जब तक कि पूरा का पूरा plant specimen dry नहीं हो जाए और ऐसा हम क्यों करते हैं? क्योंकि pathogen के attack से बचाने के लिए हम वो जो moist newspaper हो जाता है और bloating paper जो moisture gain कर लेता है उसको बदलते रहते हैं next है poisoning poisoning में क्या करते हैं? spraying of chemical करते हैं specimen पे ताकि उसको pathogen के attack से बचाया जासके इसमें हम 0.1% mercuric chloride यूज करते है जो fungicide होता है और DDT naphthalene and carbon disulfide यूज करते है जो insecticide होता है next step is mounting, stitching and labeling इसमें क्या करते हैं? कि जो specimen है उसको herbarium seat में mount करते हैं और herbarium seat का international standard size है 41 x 29 cm inches में 11.5 x 16.5 inches और जो यह label है जिस पे हम scientific name देते हैं vernicular name देते हैं family देते हैं उसकी name of collector देते हैं date and place of collection देते हैं और economic importance भी कई बार हम mention करते हैं उस label की size होती है 7.9 x 10 x 15 cm इस label की size जो corner में herbarium seat पे जो label होता है अब क्या करते है इसको mount करते हैं या तो इसको glue की help से stitch करते हैं जो plant specimen हमने prepare किया है उसको herbarium में रख देते हैं और arrange करते है according to उसको वहाँ पे arrange किया जाता है according to wildly a separate system of classification that is bantamooker classification herbarium के example है royal botanical garden जिससे एक herbarium attach है जिसमें 6.5 million species है एक केलकटा में है central national herbarium जिसमें 2 million species है plant specimen रखे हुए है एक है मदरास herbarium जो कोयमबटूर में है जिसमें 1.5 lakhs plant specimen रखे हुए है और एक herbarium है national botanical research institute लखनाओ में जिसमें 18,000 plant specimen रखे हुए है तो अब हम देखते है types of herbarium there are 6 different types of herbarium holotype, lactotype, neotype, synotype, isotype and parotype जो first description of plant जिसमें बेस होता है वो herbarium seed कहलाती है holotype अगर holotype lost हो जाए तो second herbarium seed prepared from original plant वो कहलाएगी lactotype तो holotype वो होती है जिसमें first description of plant जिसमें base होता है जो सबसे पहले तयार की हुई होती है botanist ने और lactotype होती है अगर वो holotype lost हो जाए in case holotype is lost then second herbarium seed is prepared from original plant तो वो कहलाएगी lactotype अब neotype में क्या होता है अगर holotype के साथ-साथ original plant भी available ना हो then specimen या herbarium seed prepared from the other plant of the same species other plant of the same species वो कहलाएगा neotype same type में क्या होता है अगर ना holotype हो ना original plant हो तो क्या होता है कि many herbarium seed prepared from many plant of the same species उसी species के बहुत सारे plant से बहुत सारे herbarium seed जो prepare करते हैं प्लांट नेक्स्ट पैरा टाइप ये एक additional herbarium seed होती है जो plant के description first description में help करती है ये prepared होती है some other plant of the same species showing some variation ये variation शो करती है इसको holotype और प्राटाइप का comparison हो जाता है उस plant species में दो seed prepare करी जाती है एक holotype और एक paratype तो paratype में थोड़े बहुत variation होती है क्योंकि वो दूसरे plant से prepare की जाती है जिसमें थोड़े बहुत variation होते है herbarium की uses क्या होते है जो information इकटा करके हम store करते है वो herbarium की रूप में store करते है और जब भी हमें future reference के लिए वो use में लाई जाती है तो herbarium को देखके हम वो कर लेते है तो herbarium का use है accurate description of plant species accurately description मिलता है किसी भी plant species का herbarium से herbarium help in identification and classification of species और ये relationship भी बताता है कि ये इसे resemble कर रहा है नहीं कर रहा है और ये alpha taxonomic research में भी help करता है तो herbarium क्या होता है quick referral system होता है quick referral system होता है for identification of taxonomic species तो ये इसके uses थे next नहीं पढ़ते है flora flora क्या होता है एक particular एक defined area में जितने भी plant है उनका distribution उनकी habitat के बारे में जो जानकारी देते है वो book कहलाती है flora उसके बाद है manuals manuals क्या होता है specific group of plant के बारे में detailed description दे उसकी habitat है उनका distribution like manuals of cultivated plant manuals of medicinal plant and flora का example है flora of Delhi जो studied by JK महेसुरी तो इसमें flora में listing के साथ habitat के बारे में भी बताते हैं habitat and plant distribution listing of all the plant and their habitat in flora manuals में specific group of plant की detailed description होती है जैसे manual of cultivated plant manual of medicinal plant next है monograph ये detailed description और information देता है specific group के बारे में taxon के एक single taxon के एक single group और single taxon के बारे में information देता है जैसे monograph of avena species अब देखो जनरल में क्या होता है कि जो avena genus है scientist avena genus पे work करते हैं और इसकी nutrition value बढ़ाने की कोसिस करते है जो experiment होते हैं उनका जो result रजल्ट आफ ओन गोविंग रिसेर्च पब्लिसिं जर्नल next है catalog catalog में क्या होता है listing of organism and plant species according to alphabetical arrangement of species इसमें क्या होता है detailed description of different plant और उनकी characteristics का detailed description होता है और उनको alphabetical arrangement होता है उनका